हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का ANKUsh_ACADEMY में स्वागत है और मैं प्रियंका। आज के क्लास में हम लोग जानेंगे top 50 most important gk question. ये gk question कोई भी एग्जाम होता है उसमें ये क्वेश्चन सारा पूछा ही जाता है, तो आप इसको अच्छे से देखिएगा। ये सेट टू है, सेट वन हो चुका है। जो लोग नहीं देखे आप मेरे चैनल पे जाइए और उसको देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, आधुनिक युग का मनु किसे कहा जाता है? ये जो आधुनिक युग का मनु किसे कहा जाता है? तो बी आर अंबेडकर को आधुनिक युग का मनु कहा जाता है। तो वन का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से किन ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया था? कौन कौन ब्रिटिश अधिकारी थे जिन्होंने लखनऊ में अपना जीवन खोया था? तो वो कौन थे? जनरल नील थे, मेजर जनरल हैलॉक थे और सर हेनरी लॉरेंस थे। तो इसका जो आंसर होगा टू का क्या होगा? सी। तो टू का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर, पुस्तक का नाम दिया गया है और लेखक, आपको इसमें चुनना है कि कौन पुस्तक किस लेखक के द्वारा लिखा गया है। तो option A, the first Indian war of independence अठारह सौ सत्तावन से उनसठ, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये कार्ल मार्क्स के द्वारा लिखा गया है। Option B, the causes of the Indian revolt, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये सर अहमद खां के द्वारा लिखा गया है। Option C, the first war of independence, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो वी डी सावरकर। और अठारह सौ सत्तावन किसके द्वारा लिखा गया है? ये एस एन सेन के द्वारा लिखा गया है। तो इसका जो आंसर होगा वो ए, ए का, ए का वन, बी का टू, सी का थ्री और डी का फोर। तो थ्री का जो आंसर होगा वो क्या होगा? A. Question number four, Motilal Nehru और सी आर दास द्वारा वर्ष 1923 में गठित पार्टी का नाम था। मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा जो 1923 में गठित पार्टी का बनाया गया था उसका नाम क्या था? तो स्वराज पार्टी। स्वराज पार्टी का जो गठन किया गया था वो 1923 में, और इसका पूर्व में क्या नाम था? तो कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी था। इसका जो पूर्व में नाम था वो था कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी। इस चीज को याद रखिएगा। तो फोर का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर फाइव, अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलनों में से नाम था। तो इनके द्वारा जो आंदोलन प्रारंभ किया गया था वो कौन सा आंदोलन था? लाल कुर्ती आंदोलन। तो फाइव का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से कौन होम रूल आंदोलन से नहीं जुड़ा था?
तो आपको इसमें ऑप्शन के अनुसार ये बताना है कि कौन होम रूल आंदोलन से नहीं जुड़ा था। तो चितरंजन दास होम रूल आंदोलन से नहीं जुड़ा था, बीजी तिलक जुड़े थे, एनी बेसेंट जुड़े थे और एस सुब्रमण्यम अय्यर जुड़े थे। तो सिक्स का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित घटनाओं का सही कालानुक्रम का पता करें। इसमें आपको कौन सी घटना कब हुआ है वो आपको बताना है। आंदोलन से संबंधित घटनाओं का सही कालानुक्रम का पता करें। इसमें घटनाओं को सही कालानुक्रम में आपको पता करना है कि कब की घटना कौन सा हुआ था, उसी क्रम में इसको सजाना है। तो सबसे पहले जो क्रिप्स मिशन हुआ था वो कब हुआ था? तो मार्च 1942 में, मार्च 1942 में क्रिप्स मिशन हुआ था। कैबिनेट मिशन प्लान ये, ये कब हुआ था? तो मई 1946 में हुआ था, ये मई 1946 में हुआ था। ऑप्शन सी भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? ये 8 अगस्त 1942 को हुआ था। और वेवेल ऑफर कब हुआ था? तो जून 1945 में हुआ था। तो इसका जो सही क्रम होगा वो कैसा होगा? तो पहले तो इसका जो सही क्रम होगा वो ए, तो ऑप्शन इसका ए सही है। तो इसी क्रम में ये इसी तरह का ये सारा हुआ था। तो सेवन का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से वह महानतम कुषाण नेता कौन था जो बौद्ध बन गया था? तो कनिष्क जो थे वो कुषाण वंश के महानतम नेता शासक थे और जो बाद में ये बौद्ध बन गए। तो एट का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर नाइन, तक्षशिला के प्रसिद्ध होने का कारण था। तो तक्षशिला जो प्रसिद्ध हुआ उसका कारण क्या था? तो गंधार शैली। गंधार शैली के कारण ही तक्षशिला प्रसिद्ध हुआ। तो नाइन का जो आंसर है वो C. Question number ten, question number ten है कि सूची वन और सूची टू के साथ सुमिलित कीजिए। एक तरफ पुस्तक है, दूसरी तरफ लेखक है, आपको इसमें पुस्तक का लेखक बताना है। तो मनु चरित्रम ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो अल्लाह शनि पैदना के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन बी परिजात अपहरण ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो नंदी तिम या नंदी तिमया के द्वारा लिखा गया। ऑप्शन सी पांडुरंग महामत ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो तेनाली राम रामकृष्ण के द्वारा। ऑप्शन डी आमुक्त माल्य ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो कृष्णदेव राय के द्वारा। तो टेन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर अब क्वेश्चन नंबर 11, किस यात्री ने तालीकोट युद्ध के बाद विजयनगर साम्राज्य का भ्रमण किया और इस राजकीय नगर के विनिष्ट वैभव पर टिप्पणी की? तो वो कौन से यात्री थे? तो सीजर फेंड्रिक। और तालीकोट का युद्ध कब हुआ था? तो 1565 में। तो 11 का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 12, भारतीय संविधान को अपनाया गया था। तो कैस किसके द्वारा अपनाया गया था? तो संविधान संवैधानिक सभा के द्वारा भारतीय संविधान को अपनाया गया। तो 12 का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 13, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है। तो ये कैसे होती है? ये जो भारत की संविधान की जो प्रस्तावना है वो कहाँ से प्रारंभ होती है? तो हम भारत के लोग शब्दों से प्रारंभ होती है। तो थर्टीन का जो आंसर होगा वो D. Question number fourteen, question number fourteen, कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है। तो कोई भी बिल जो प्रस्तावित होगा वो कहाँ होगा? केवल लोकसभा में। तो फोर्टीन का जो आंसर है वो बी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन है संविधान के अनुच्छेद। ये जो भारत के नागरिकों को छह मौलिक अधिकार मिला है वो संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णन है? तो अनुच्छेद 12 से 35 तक भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन दिया गया है। तो 15 का जो आंसर होगा वो ए। और ये जो मौलिक अधिकार है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तो 15 का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 16, पंचायती राज विषय है। ये जो पंचायती राज विषय है वो किसका विषय है? तो राज्य सूची का विषय है। तो 16 का जो आंसर होगा वो सी। और राज्य सूची में कितना विषय है? तो राज्य सूची में 61 विषय है। संघ सूची और केंद्रीय सूची जो बोलते हैं उसमें 100 विषय है और समवर्ती सूची में बावन विषय है। इस चीज को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 17, न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ यह है, तो इसका अर्थ क्या होता है? किसी भी राज्य के कानून को अवैध घोषित कर सकता है। इसका जो अर्थ होता है वो किसी भी राज्य का जो कानून होता है उसको अवैध घोषित कर सकता है। तो 17 का आंसर क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर 18, कल्याणकारी राज्य के आदर्श वर्जित है। तो क्या आदर्श वर्जित है? तो राज्य के नीति निदेशक तत्वों में। तो 18 का जो आंसर होगा वो ए। और ये संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निदेशक तत्वों का वर्णन है? तो अनुच्छेद 36 से 51 तक राज्य के नीति निदेशक तत्वों का वर्णन है। इस चीज को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 19, आठवीं पंचवर्षीय योजना प्राथमिकता देती है। ये जो आठवीं पंचवर्षीय योजना हुई थी ये सबसे ज्यादा किस पे प्राथमिकता दी थी?
तो रोजगार बढ़ाने पे। किस पे? तो रोजगार बढ़ाने पे। तो 19 का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 20, भारत में प्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ लगा था? भारत में जो पहला उर्वरक संयंत्र लगा था वो सिंदरी में लगा था। कहाँ लगा था? सिंदरी में लगा था। और कब लगा था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में लगा था। कब? तो उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में लगा था। तो नाइन ट्वेंटी का जो आंसर होगा वो B. Question number twenty one, Bharat में राष्ट्रीय आय का आकलन होता है। तो भारत में जो राष्ट्रीय आय का आकलन होता है वो किसके द्वारा होता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। किसके द्वारा? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा, सी एस ओ के द्वारा होता है। ट्वेंटी वन का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 22, पंचवर्षीय योजनाओं के मसौदे को अंतिम रूप से कौन स्वीकृति प्रदान करता है? तो ये कौन करता है? राष्ट्रीय विकास परिषद। कौन करता है? राष्ट्रीय विकास विकास परिषद। तो 22 का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 23, जीवन बीमा निगम एक उदाहरण है। ये जो जी एल आई सी है वो किसका उदाहरण है? तो निवेश बैंक का। तो 23 का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 24, पटना कलाम शैली से संबंधित चित्रकार हैं। तो पटना कलाम जो शैली है उसके चित्रकार कौन कौन है? तो हुलाल दास, तो हुलाल दास, जयराम दास और शिव दयाल एवं ईश्वरी प्रसाद, ये तीनों पटना कलाम शैली से संबंधित है। तो 24 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर 25, मधुबनी चित्रकला का संबंध किस राज्य से? ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। ये जो मधुबनी चित्रकला है इसका संबंध किस राज्य से है? तो बिहार से है। तो 25 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 26, बिहार राज्य की भू आकृति है लगभग, ये जो बिहार की भू आकृति है वो लगभग कैसा है? तो आयताकार है। तो 26 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 27, क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का जो सबसे बड़ा जिला है वो कौन सा है? तो पश्चिमी चंपारण। तो 27 का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 28, बिहार के कितने जिलों को अलग कर झारखंड राज्य का निर्माण किया गया था? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बिहार के कितने जिलों को अलग कर कर झारखंड का निर्माण किया गया था? तो एटीन अठारह जिले को। तो 28 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्न में से कौन समूह अत्यंत बाढ़ प्रभावित जिलों को दर्शाता है? तो कौन सा जिले में सबसे ज्यादा बाढ़ आया आता है? तो सहरसा, सुपौल और खगड़िया। तो ट्वेंटी नाइन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर थर्टी, अक्षांशीय विस्तार के आधार पर बिहार, तो अक्षांशीय विस्तार पर बिहार कैसा है? तो उपोष्ण जलवायु में स्थित प्रदेश है। तो थर्टी का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? तो ये जो सूर्य का रासायनिक मिश्रण है उसमें जो हाइड्रोजन का प्रतिशत है वो कितना है? तो सेवेंटी फोर। तो थर्टी वन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, सूर्य ग्रहण के दौरान, सूर्य ग्रहण जब होता है तो उस टाइम क्या होता है? तो सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है, तो उसी को सूर्य ग्रहण कहा जाता है। तो ऑप्शन बी है जो सूर्य और चंद्रमा के बीच, सॉरी सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है तो सूर्य ग्रहण होता है। तो थर्टी टू का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, विश्व के कितने प्रतिशत धरातल पर पानी है? ये आप लोग जानते ही होंगे कि सेवेंटी परसेंट। तो थर्टी थ्री का जो आंसर है वो बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? तो टोटल अक्षांशों की संख्या कितनी है? इसमें ऑप्शन थोड़ा गलत है तो एक सौ अस्सी होगा, तो ऑप्शन जो सी है उसी में लगाते हैं। तो थर्टी फोर का जो आंसर होगा वो C. Question number thirty five, thirty five, Bharat का प्रमाणिक समय किस स्थान से निश्चित किया गया है? तो भारत का जो प्रमाणिक समय लिया गया है वो इलाहा, जो प्रमाणिक समय लिया गया है वो कहाँ से लिया गया है? तो इलाहाबाद से लिया गया है। तो थर्टी फाइव का जो आंसर होगा वो C. Question number thirty six, Andes पर्वतमाला की सर्वोच्च चोटी है। तो एंडीज पर्वतमाला की जो सब सर्वोच्च चोटी है वो कौन सा है? एकोंकागुआ। तो सर, तो थर्टी सिक्स का जो आंसर होगा वो A. Question number thirty seven, सर्वाधिक रबड़ की खेती होती है। तो सर्वाधिक रबड़ की जो खेती होती है वो कहाँ होती है? अमेजन तथा जेरे बेसिन में। तो थर्टी सेवन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, किस पाल शासकों, शासक ने बौद्धों के लिए प्रसिद्ध विक्रमशिला महाविद्यालय की स्थापना की थी? तो कौन पाल शासक थे जिन्होंने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो धर्मपाल ने की थी। तो थर्टी एट का जो आंसर होगा वो D. Question number thirty nine, Kunwar Singh अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे, वो निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? तो ये जो कुंवर सिंह थे ये बिहार से संबंधित थे और इन्होंने बिहार से ही अठारह सौ सत्तावन में नेतृत्व किए थे। तो थर्टी नाइन का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, वर्ष 2021 में मलेशियाई ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता था? तो इसमें पुरुष एकल का खिताब किसने जीता था? सौरभ घोषाल। तो फोर्टी का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर संपदा सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो ये बौद्धिक संपदा में 2021 में भारत का स्थान क्या मिला? चालीसवां। तो 41 का जो आंसर है वो ए। क्वेश्चन नंबर 42, सर्व आंदोलन से जुड़ा हुआ संग्रहालय भारत के किस राज्य में खोला जाएगा? ये खोला जाएगा वो कहाँ पे खोला जाएगा? तो केरल में। तो 42 का जो आंसर है वो सी। Question number 43, New York में आयोजित यूएस ओपन 2021 के पुरुष एकल विजेता कौन है? ये जो यूएस ओपन टूर्नामेंट होता है तो इसका पुरुष एकल विजेता 2021 का कौन था? तो कौन थे? डेनियल मेदवेदेव थे। तो फोर्टी थ्री का जो आंसर होगा वो D. Question number question number forty four, carbon watch app को लॉन्च करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बना। तो वो पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना? तो चंडीगढ़। तो फोर्टी फोर का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, हाल ही में बिहार सरकार ने किसकी शैक्षणिक स्तर में सुधार लाने के लिए सुनंदनी कार्यक्रम की शुरुआत की? तो किसमें सुधार लाने के लिए? तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता में। तो 45 का जो आंसर होगा वो बी। नंबर 46, हाल ही में बिहार का कौन सा जिला इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की सुविधा देने में पूरे भारत में अव्वल आया? तो भारत का कौन सा जिला? तो नवादा जिला। तो 46 का जो आंसर होगा वो A. Question number 47, knockdown और नॉकआउट किस खेल से जुड़े हुए शब्द हैं? ये जो नॉकडाउन और नॉकआउट ये किस खेल से जुड़ा हुआ शब्द है? तो ये बॉक्सिंग से है। तो 47 का जो आंसर होगा वो B. Question number 48, hit refresh नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो सत्य नडेला। तो 48 का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 49, किस वर्ष में श्रीलंका में democratic socialist republic of Sri Lanka का गठन करके एक नया संविधान बनाया गया था? तो ये किस वर्ष बनाया गया था? 1978 ईस्वी में। तो 49 का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 50, अपरन लोक कला शैली का संबंध किस भारतीय राज्य से है? तो ये जो अपरन लोक कला शैली है इसका संबंध किस भारतीय राज्य से है? तो बिहार से है। तो 50 का जो आंसर होगा वो डी। ये Most important fifty question था। इसमें ए, इसमें चार से पाँच बिहार का क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो सेट है वो बिहार ही का ही कोई एग्ज़ाम का है। तो इस तरह का क्वेश्चन प्रायः हर एग्ज़ाम में पूछा, पूछ लिया जाता है, चाहे वो कोई भी स्टेट लेवल का एग्ज़ाम हो तो उससे स्टेट लेवल का तीन चार क्वेश्चन रहता ही है। तो बाकी क्वेश्चन को आप अच्छे से देखिएगा, यही सब क्वेश्चन है जो बार बार हर एग्ज़ाम में पूछा जाता है। इसको आप एक से दो बार देखिएगा तो आपको सारा आंसर भी याद हो जाएगा और इसका जो पीडीएफ मिलेगा वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। और इस चैनल पे जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you.